नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम कीबोर्ड पर जो न्यूमेरिक रो होती है उसकी typing के बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं इस न्यूमेरिक रो की typing. इसके लिए दोस्तों हमें वैसे ही Home Row पर उंगलियां रखनी होगी, A S D F J K L और सेमीकोलन और अंगूठे स्पेस बार पर। जो हमें उंगलियां यूज़ करनी है दोस्तों न्यूमेरिक की के लिए वो कौन सी है? इस उंगली से हम दबाएंगे एक, इस उंगली से दो, इस उंगली से तीन और इस फिंगर से चार और इसी फिंगर से पाँच दबाएंगे। और इधर ये राइट हैंड की इस उंगली से छः, इसी उंगली से सात, इस मिडल फिंगर से आठ, रिंग फिंगर से नौ और इस लिटिल फिंगर से ज़ीरो दबाएंगे दोस्तों। तो चलिए इसकी typing करके देखते हैं दोस्तों। A S D F J K L semicolon और स्पेस पर हमारे अंगूठे। तो देखिए one two three four five six seven eight nine zero ऐसे टाइप करना है दोस्तों। बस ध्यान में क्या रखना है दोस्तों, जब भी कोई बटन दबाना है, कोई भी न्यूमेरिक रो का कोई भी बटन दबाना है तो वो बटन दबा के उंगलियां वापस Home Row पर ही आ जाएंगी। दोबारा से देखते हैं, ये उंगली उठाएंगे, वन वापस, टू वापस Home Row पर, थ्री वापस Home Row पर, फोर वापस Home Row पर और इसी उंगली से फाइव और दोबारा Home Row पर लौट आएंगे और ये सिक्स वापस Home Row पर, इसी उंगली से सेवन और वापस Home Row पर, इससे एट Home Row पर वापस, नाइन Home Row पर वापस, ज़ीरो Home Row पर वापस आ जाएंगे दोस्तों। इस तरह से टाइप करिए दोस्तों। लेकिन अगर आपको ये टेक्निक थोड़ी मुश्किल लग रही है दोस्तों कि आपकी उंगलियां उतने अच्छे से मूव नहीं कर, कर पा रही है, तो एक और टेक्निक अपना सकते हो दोस्तों। वो क्या है, देखिए आपको उंगलियां वैसी रखनी, A S D F J K L semicolon. तो देखिए जब आपने ये बटन दबाने हैं दोस्तों तो इस उंगली को फिक्स रखना है, इसको बटन के ऊपर ही रखना है और इन उंगलियों को उठा लेना दोस्तों। देखिए इस उंगली को मैंने फिक्स रखा इसको और ये उठा लें, वन दबा के वापस, टू दबा के वापस, थ्री दबा के वापस। और अब अब ये वाली दबानी है तो इस उंगली को फिक्स कर लीजिए आप, इस, इसको वहीं पर रखना और ये उंगलियां उठा लेंगे। देखिए इसको मैंने रख ली, अब चार दबाना मुझे, चार वापस, पाँच वापस, ऐसे दोस्तों। और इधर से भी ऐसे करेंगे, इस उंगली को हम यहाँ रख लेंगे और इनको उठा लेंगे। देखिए सिक्स वापस, इस उंगली से सेवन वापस, फिर एट वापस और फिर नाइन वापस, और इस उंगली को फिक्स रखेंगे, इससे ज़ीरो दबा देंगे। तो ऐसा ही करना है, जब ये बटन दबाने हैं तो इस उंगली को फिक्स रखना है और जब ये बटन दबाने हैं तो इस उंगली को फिक्स रखना है। दोबारा से देखते हैं, वन वापस, टू वापस Home Row पर, थ्री वापस Home Row पर। अब इसको फिक्स रखेंगे, फोर वापस Home Row पर, फाइव वापस Home Row पर। और अब इसको फिक्स रखेंगे दोस्तों, इनको उठा लेंगे। सिक्स वापस, इस उंगली से सेवन वापस, इस उंगली से एट वापस Home Row पर, इस उंगली से नाइन वापस Home Row पर। अब इसको फिक्स रखेंगे, इनको उठा लेंगे। ज़ीरो वापस Home Row पर आ जाएँगे, ऐसे टाइप करें। और कुछ और बटन भी है, देखिए दोस्तों, ये वाले और ये, इनको कैसे टाइप करें। देखिए ये जो ये बटन है, इसको हम किससे टाइप करेंगे? ये उंगली ऐसे उठा के इसको फिक्स रखेंगे, इन उंगली को उठा लेंगे और इसको ऐसे टाइप करके वापस आ जाएंगे दोस्तों। ऐसे भी कर सकते हैं दोस्तों, ऐसे, लेकिन थोड़ा इससे मुश्किल होगा। और इधर के बटन देखिए दोस्तों, इस उंगली को मैं फिक्स रख लूँगा, इससे ये माइनस का सिंबल, इससे ये प्लस का सिंबल और इससे ये स्लैश, और इससे ही हम बैक स्पेस दबा सकते हैं। बस ध्यान क्या रखना है, ये उंगली फिक्स रखनी है, बाकी को उठा लेना। माइनस प्लस स्लैश बैक स्पेस और बाकी उंगलियां वापस Home Row पर ही आ जाएंगी दोस्तों। तो इस तरह से typing करनी है दोस्तों आपको। तो चलिए दोस्तों, दोनों टेक्निक्स को एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। A S D F J K L semicolon और स्पेस पर अंगूठे, इस तरह से उंगलियां रख ली हैं। ये निशान दबाया, वापस आ गए। वन वापस, टू वापस, थ्री वापस, फोर वापस आ गए, फाइव दबा के वापस Home Row पर आ गए, सिक्स दबाया वापस Home Row पर, इस उंगली से सेवन वापस, एट वापस आ गए, नाइन वापस Home Row पर, ज़ीरो वापस Home Row पर, और ये माइनस वापस Home Row पर, प्लस वापस Home Row पर, स्लैश वापस Home Row पर, और ये बैक स्पेस और वापस Home Row पर। एक तो ये टेक्निक थी जब उंगलियां हमें फिक्स रखनी। अब दूसरी टेक्निक क्या थी दोस्तों, इस उंगली को फिक्स रखेंगे, इनको उठा लेंगे। देखिए ये सिंबल दबाया, वापस आ गए, वन दबाया, वापस आ गए, टू दबाया, वापस आ जाएंगे, थ्री दबाएंगे, वापस आ जाएंगे। मतलब ये उंगली फिक्स रखनी, इन सबको उठा लेना, वापस दोबारा बटन दबा के Home Row पर आ जाएंगे। अब इसको फिक्स रख लेंगे, ये दबाने, इसको उठा लेंगे, फोर वापस, इस उंगली से फाइव दबाया और वापस आ गए दोस्तों। अब देखिए इस उंगली को फिक्स रखेंगे, इनको उठा लेंगे, देखिए सिक्स वापस Home Row पर, इस उंगली से सेवन वापस Home Row पर, एट वापस Home Row पर, नाइन वापस Home Row पर। अब इस उंगली को फिक्स रख लेंगे, इनको उठा लेंगे, ज़ीरो वापस Home Row पर, माइनस प्लस स्लैश बैक स्पेस और वापस Home Row पर। तो इस तरह से typing करनी है दोस्तों आपने। ये स्क्रीन पर मैंने कुछ नंबर्स दिए हैं दोस्तों, नंबरों के कुछ कॉम्बिनेशन दिए हैं। इनको आ, आप अगर दो तीन दिन तक लगातार दो दो घंटे या इतना टाइम नहीं लगा सकते तो कम से कम आधा घंटा या मैक्सिमम एक घंटा तो आपको लगाना ही होगा। अगर इनको आप एक एक घंटा दो तीन दिन तक लगातार प्रैक्टिस करते हो तो इनको टाइप करना आपकी उंगलियों के लिए बहुत आसान हो जाएगा दोस्तों।